हेलो फ्रेंड्स, अगर आप सभी किसान हैं और आपने किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन किए हुए हैं और आपके खाते में अभी तक पैसा नहीं गया है तो आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि आपके खाते में किस कारण से पैसा अभी तक नहीं गया है और आपके खाते में कब तक पैसा जाएगा और आपका जो फॉर्म है किस कारण से छटा हुआ है, किस स्तर पे जाके छटा हुआ है, इन सारी चीज़ों के बारे में आप अपने मोबाइल से जानकारी ले सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो सबसे पहले दोस्तों हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद से यहाँ पे हम टाइप करेंगे agriculture, A G R I C U L T U R E, agriculture हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे। उसके बाद से आपके सामने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का वेबसाइट आपके सामने खुलेगा। अब इस पर हम क्लिक कर लेंगे। आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने तो आपके सामने एक नोटिफिकेशन खुलेगा। वहाँ पे आपको प्रोसीड टू होम पेज पे क्लिक कर लेना। आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कृषि विभाग का पोर्टल ओपन हो जाएगा। अब इसमें आपको करना क्या है, किसान पंजीकरण नंबर सबसे पहले आपको चाहिए। अगर आपको किसान पंजीकरण नंबर पता है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं पता है तो आप यहाँ से खोज भी सकते हैं। खोजने के लिए पंजीकरण पे क्लिक करेंगे। पंजीकरण पे क्लिक करने के बाद से पंजीकरण जाने पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे तीन प्रकार से आप किसान पंजीकरण नंबर खोज सकते हैं। एक रजिस्ट्रेशन आईडी, एक आधार नंबर, एक मोबाइल नंबर। इसमें हम मोबाइल नंबर सबसे आसान रहेगा, मोबाइल नंबर पे हम क्लिक कर लेंगे। मोबाइल नंबर पे हम जैसे ही टिक करेंगे तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें हमें अपना मोबाइल नंबर जो हम किसान पंजीकरण रजिस्ट्रेशन के लिए दिए हुए हैं उसको डाल लेना है। उसके बाद से सर्च करना है। आप जैसे ही सर्च कीजिएगा तो आपका किसान पंजीकरण नंबर के साथ में आपका पूरा डिटेल आ जाएगा। अब इस डिटेल में आपको किसान पंजीकरण को कॉपी कर, कर लेना है। हम जैसे कि यहाँ पे कॉपी करके रखे हुए हैं, कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद से हम उसको फिर से उसी पोर्टल पे जाएंगे, किस कृषि विभाग पोर्टल पे। उसके बाद से आवेदन की स्थिति पे हम क्लिक कर लेंगे। आवेदन की स्थिति पे हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने सबसे नीचे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो दिख रहा है उस पे आपको क्लिक कर लेना है। आप इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर मांग रहा है, तो यहाँ पे किसान पंजीकरण नंबर टाइप कर लेना है। उसके बाद से सर्च कर लेना है। आप जैसे ही सर्च पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे दिखा देगा। जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं नंदलाल शाह, आपका आवेदन सक्षम प्राधिकार प्रतिबंध द्वारा पंचायत स्तर से रद्द कर दिया गया। इनका जो है पंचायत स्तर से ही रद्द कर दिया गया है और रिमार्क में रिमार्क में wrong land receipt and old, इनका जो रसीद है वो पुराना है या जो ज़मीन का रसीद जो दिए हैं वो गलत है, जिसके कारण से इनका जो आवेदन है पंचायत स्तर से ही रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ये किसान सलाहकार से संपर्क करके अपना नया रसीद देंगे तो इनका जो है फॉर्म फिर से क्लियर होगा, नहीं तो इनका ऐसे ही पड़ा रहेगा और इनके खाते में पेमेंट नहीं जा पाएगा। तो जब तक ये सही नहीं कराएंगे तब तक इनके खाते में पेमेंट नहीं जाएगा। अब हम दूसरा जो हम रखे हुए हैं उसको भी हम चेक करके आप लोगों के सामने दिखा देते हैं। उसके बाद से यहाँ पे हम फिर से दूसरा पंजीकरण नंबर डालेंगे, उसके बाद से सर्च करेंगे तो यहाँ पे देख सक देख सकते हैं आप कि इस किसान का जो है बिट्टू कुमार चौबे आपका आवेदन मुख्यालय स्तर से भारत सरकार को दिनांक 24/12/2020 को दो दो बजकर अठारह मिनट बावन सेकेंड पी एम को अग्रसरित कर दिया गया है। आगे की स्थिति जानने के लिए इस वेबसाइट पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों इनका जो है आवेदन जो है गवर्नमेंट के द्वारा पास कर दिया गया। इनके खाते में पाँच से दस दिन के अंदर में इनके खाते में पेमेंट आ जाएगा, क्योंकि इनका जो है पास हो चुका है फॉर्म। फॉर्म जो है भारत सरकार को अग्रसरित कर दिया गया है और इनके खाते में बहुत जल्द पेमेंट आ जाएगा। तो आप भी इस तरह से अपना डिटेल चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म जो है कब पास होगा, कितने दिनों में पास होगा और पास होगा या नहीं होगा, किस कारण से रिजेक्ट है, इन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ से आप जानकारी ले सकते हैं। अगर आप सभी को पेमेंट चेक करना है कि आपके खाते में कितना पेमेंट किस डेट में गया है, तो बेनिफिशरी स्टेटस उसका वीडियो जो है हम डिस्क्रिप्शन लिंक का लिंक डाल देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसे बैलेंस चेक करना है। अगर आप सभी को इस ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें। आप लोग शेयर नहीं कर पा रहे हैं और मेरे चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप लोग वीडियो देख ले रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर पा रहे हैं। तो आप लोगों से नम्र निवेदन है कि इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं तो वीडियो बनाने में मनोबल मिलता है। तो इसलिए आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks.